A very good morning to all my dear students. Let's start the today's class with our chapter How do organisms reproduce? आज के लेक्चर में बच्चों हम ये पढ़ेंगे कि जब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के ओवरी से ओवम यानी एग निकलता है और वो एग आ करके फेलोपियन ट्यूब में स्पर्म का वेट करता है और स्पर्म वहाँ पर नहीं होता है तो उस एग का क्या होता है आगे? ओके, जब वो एग फर्टिलाइज नहीं होता है तो उस एग का क्या होता है? ओके, उसके बाद उसका क्या होता है वो हम पढ़ने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में बच्चों हमने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ा था, तो थोड़ा सा इसके बारे में भी हम रिवीजन कर लेते हैं। फीमेल जर्म सेल्स जिनको हम ओवम बोलते हैं या एग्स बोलते हैं, ये ओवरी में बनाए जाते हैं। ये कुछ हॉर्मोन्स बनाने के लिए भी काम करते हैं। ओके, जो फीमेल जर्म सेल्स हैं उनका काम कुछ हॉर्मोन्स बनाना भी होता है, जैसे ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरॉन नाम के दो हार्मोन हैं जो फीमेल बॉडी की ओवरी से निकलते हैं। ओके, यहाँ पर ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, इस पे आप देख रहे हैं दो ओवरीज दे रखी हैं लेफ्ट और राइट साइड में। ओवरीज से निकलने वाला जो एग है या फिर ओवम है वो ओविडक्ट या फेलोपियन ट्यूब में निकलकर आ जाता है। स्पर्म वेजाइना से होता हुआ, सर्विक्स से होता हुआ, यूटरस से होता हुआ ओविडक्ट या फेलोपियन ट्यूब तक आता है और उस एग को या ओवम को फर्टिलाइज कर देता है। फर्टिलाइजेशन के बाद वो एग जाइगोट बन जाता है और जाइगोट धीरे-धीरे एम्ब्रियो बन जाता है और एम्ब्रियो से चाइल्ड बन जाता है। ओके, तो ये पूरा प्रोसेस होता है। बट आज के लेक्चर में हमें ये पढ़ना है कि अगर ओवरी से ओवम निकल गया है, एग निकल गया है, ओविडक्ट या फेलोपियन ट्यूब में आ गया है और वो फर्टिलाइज नहीं होता है, यानी स्पर्म से मेट नहीं करता है, स्पर्म से नहीं मिलता है, तो उस एग का क्या होता है। Okay, when a girl is born, जब कोई लड़की पैदा होती है तो उसकी ओवरी में हज़ारों एग्स, इमेच्योर एग्स होते हैं। इमेच्योर मतलब जो बड़े नहीं हुए रहते, ओके, वो एग्स होते हैं। जैसी लड़की बड़ी होती है ये एग धीरे धीरे मैच्योर होने लगते हैं। जब लड़की 11, 12, 13 साल की होती है तो एक एक करके हर एक ओवरी से हर महीने एक एग रिलीज़ होने लगता है। ठीक है, और वो एग ओवरी से निकलता है, फेलोपियन ट्यूब में आता है, फेलोपियन ट्यूब से वो वॉम्ब या यूट्रस में आता है। यूट्रस की जो ब्लड और म्यूकस वाली जो वॉल है, उस वॉल के सहारे वो थोड़े दिन वहाँ पर टिका रहता है। उसके बाद उसी वॉल के साथ साथ यानी ब्लड के साथ साथ वो एग बाहर निकल जाता है। Okay, the two oviducts unite into an elastic bag like structure known as uterus. दो ओविडक्ट जो हैं वो एक इलास्टिक बैग जैसे स्ट्रक्चर, अ, बना लेते हैं जिसको यूट्रस बोलते हैं, उसको वॉम्ब भी बोलते हैं। ओके, यूट्रस वेजाइना में ओपन होता है सर्विक्स के थ्रू। सर्विक्स वो जंक्शन है जहाँ से यूट्रस और वेजाइना कनेक्ट होते हैं। ठीक है, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है यानी जब मेल और फीमेल मेट करते हैं तो उस मेटिंग के टाइम पर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से निकलने वाला जो स्पर्म है वो वेजाइनल पैसेज पे एंटर करता है, यानी आता है वेजाइनल पैसेज में। ठीक है, और वेजाइना से वो सर्विक्स से होता हुआ यूट्रस तक चला जाता है। ठीक है, दे ट्रेवल अपवर्ड्स, जो स्पर्म्स हैं वो ऊपर की तरफ जाते हैं और रीच the oviduct, oviduct तक पहुँच जाते हैं। Where they may encounter the egg, जहाँ पर वो एग से एनकाउंटर करते हैं, एनकाउंटर यानी मिलते हैं। ठीक है, the fertilised egg, fertilised egg को जाइगोट बोलते हैं, starts dividing and form a ball of cells और एम्ब्रियो। जो फर्टिलाइज्ड एग है वो डिवाइड होने लगता है और बॉल ऑफ सेल्स बना लेता है, वो बॉल ऑफ सेल्स बन जाते हैं एम्ब्रियो। ठीक है, एम्ब्रियो को इम्प्लांट यानी चिपका दिया जाता है यूट्रस की वॉल से, जहाँ पर वो ग्रो करके और डेवलप करता है किस पे, एक ह्यूमन चाइल्ड में। ओके, वो डेवलप करता रहता है, उसके हाथ और पैर धीरे धीरे आने लग जाते हैं, उसकी आँखें, नाक, मुंह की बनावट बनने लग जाती है। तो ये सारी चीज़ें फीमेल बॉडी के अंदर होती हैं। Okay, We have seen in earlier sections that the mother's body is designed to undertake the development of the child. जो मदर की बॉडी है वो चाइल्ड की डेवलपमेंट के लिए डिज़ाइन की गई है। Hence the uterus prepares itself every month to receive and nurture the growing embryo. इसलिए यूट्रस प्रिपेयर करता है खुद को जो एम्ब्रियो बड़ा हो रहा है उसको नर्चर करने के लिए। नर्चर मतलब उसको इम्पॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स देने के लिए, ओके, ऐसी चीज़ें देने के लिए जिससे वो एम्ब्रियो बड़ा हो सके। ठीक है, The lining thickens and is richly supplied with blood to nourish the growing embryo. जो यूट्रस की लाइनिंग है वो थिक होती जाती है, थिक यानी मोटी होती जाती है और वो एम्ब्रियो को नरिश करती है, ठीक है, एम्ब्रियो को नरिश करती है। ओके, नरिश करती है मतलब एम्ब्रियो को वो न्यूट्रिएंट्स और कुछ ऐसी चीज़ें सप्लाई करती है ब्लड के थ्रू, ग्लूकोज वगैरह, जिससे एम्ब्रियो जो है वो ग्रो करता रहे। The embryo gets nutrition from the mother's blood. Embryo को जो न्यूट्रिशन है यानी खाना पीना है, न्यूट्रिएंट्स हैं ग्रो करने के लिए, वो किससे मिलते हैं? मदर के ब्लड से। ओके, तो ये सारी चीज़ें बच्चों हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ी थी। अब आज के लेक्चर में हमें ये जानना है कि जब एग फर्टिलाइज नहीं हुआ होता है, जब एग का फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ होता है तो क्या होता है उस एग के साथ। ओके, जब एग फर्टिलाइज नहीं हुआ होता है तो वो लगभग एक दिन तक रहता है। Since the ovary releases one egg every month, जो ओवरी है वो एक एग रिलीज करती है हर महीने, ठीक है। यूट्रस अपने आप को प्रिपेयर करता है हर महीने to receive a fertilized egg. Uterus अपने आप को हर महीने प्रिपेयर करता है to receive a fertilized egg. Thus its lining becomes thick and spongy. जो यूट्रस की लाइनिंग है वो थिक यानी मोटी और स्पॉन्जी हो जाती है, ठीक है। This would be required for nourishing the embryo. ये जो यूट्रस का थिक और स्पॉन्जी होना है यूट्रस की लाइनिंग का, उससे क्या होता है, एम्ब्रियो के नरिशमेंट के लिए बॉडी, फीमेल की जो बॉडी होती है, मदर की जो बॉडी होती है वो तैयार होती है। Okay, now however this lining is not needed any longer. जो यूट्रस की लाइनिंग है उसकी ज़रूरत नहीं होती, it is not needed any longer. So the lining slowly breaks and comes out through the vagina. तो जो यूट्रस की लाइनिंग है वो स्लोली ब्रेक हो जाती है और वेजाइना से बाहर आ जाती है, ठीक है, ब्लड के फॉर्म में और म्यूकस के फॉर्म में। This cycle takes place रफली एवरी मंथ। ये साइकिल हर महीने होती है और इसको बोलते हैं मेंस्ट्रुएशन, ठीक है। It usually last for about two to eight days. दो से आठ दिन तक ये साइकिल चलती है। इसको मेंस्ट्रुअल साइकिल बोलते हैं, मेंस्ट्रुएशन बोलते हैं। ओके, अब रिप्रोडक्टिव हेल्थ की बात करते हैं। मतलब हमें रिप्रोडक्टिव हेल्थ कैसे मेंटेन करके रखनी चाहिए, कैसे हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जिससे फीमेल की हेल्थ गड़बड़ ना हो।
As we have seen, the process of sexual maturation is gradual. जो सेक्सुअल मैच्योरिटी का प्रोसेस होता है वो ग्रेजुअल होता है, ओके, धीरे धीरे होता है, and takes take place while general body growth is still on. और ये जो सेक्सुअल मैच्योरेशन है ये हमारी बॉडी की ग्रोथ के साथ साथ ही पैरेलली चलता है। जैसे जैसे हमारी बॉडी बड़ी होती जाती है वैसे ही हम सेक्सुअली मैच्योर भी होते जाते हैं, ठीक है। Therefore, some degree of sexual maturation does not necessarily means that the body or mind is ready for sexual acts. अगर सेक्सुअल मैच्योरिटी आ गई है थोड़ा बहुत, पूरी तरह से नहीं, थोड़ा बहुत, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सेक्सुअल एक्ट्स के लिए तैयार हो जाओ, ओके। जब तक बॉडी फुल्ली मैच्योर नहीं हो जाती है, जब तक आप 18-20 साल के नहीं हो जाते हो, तब तक आप किसी भी तरह के सेक्सुअल एक्ट के लिए आपकी बॉडी तैयार नहीं होती है, ठीक है। How do we decide if the body or mind is ready for this major responsibility? हम कैसे डिसाइड कर पाएँगे कि हमारी जो बॉडी है, शरीर, और जो माइंड है वो रेडी है बच्चे पालने के लिए, okay. All of us are under many different kind of pressure about these issues. बहुत सारे लोग अलग-अलग तरह के प्रेशर हैंडल करते हैं इस बात से रिलेटेड, ओके। हमारे फ्रेंड्स की तरफ से प्रेशर हो सकता है, ठीक है, आपकी इच्छा हो या ना हो फिर भी आपको शामिल होना पड़ता है कुछ ऐसे इवेंट्स में, okay. There can be pressure from our friends for participating in many activities, whether we really want to or not. There can be pressure from families to get married and start having children. Family से भी प्रेशर आता है कई बार कि शादी कर लो, ओके, बच्चे पैदा करो, ऐसा वैसा। तो ये सारे प्रेशर अलग-अलग सोसाइटी से आते रहते हैं अपन को, okay. There can be pressure from government agencies to avoid having children. Government agencies की तरफ से कई बार प्रेशर आता है कि ज़्यादा बच्चे नहीं पैदा करने, okay. In this situation many choices can become very difficult. ऐसी सिचुएशंस में बहुत सारी चॉइसेस बहुत डिफ़िकल्ट हो जाती हैं। We must also consider the possible health consequences of having sex. Sex करने के हमें जो पॉसिबल हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेज है, मतलब क्या-क्या हेल्थ पे प्रभाव पड़ता है, ओके, अब बेबी तो पेट में आ गया, बट माँ की हेल्थ इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है कि वो उस बच्चे को कंसीव कर पाए या उस बच्चे को पैदा कर पाए। तो ऐसे में बच्चा और माँ दोनों के जान को खतरा हो सकता है। ओके, जब तक मदर की बॉडी पूरी तरह से मैच्योर, पूरी तरह से रेडी, पूरी तरह से हेल्दी नहीं हो जाती, one should not go for any kind of sexual act और for having children. Okay, we have discussed in class 9th that diseases can be transmitted from person to person in variety of ways. हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा है कि अलग-अलग तरह की बीमारियाँ एक इंसान से दूसरे इंसान में अलग-अलग तरीक़ों से फैलती हैं। Okay, since the sexual act is a very intimate connection of bodies, जो सेक्सुअल एक्ट होता है वो बहुत इंटीमेट कनेक्शन होता है बॉडी का, मतलब बॉडी से बॉडी बहुत ज़्यादा क्लोज रहती है, तो उससे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस, कुछ ऐसी बीमारियाँ होने का डर रहता है जो हमारे बॉडी को बहुत बुरी तरह से प्रभावित कर सकती है। इनमें से कुछ बैक्टीरियल इन्फेक्शन आते हैं जैसे गोनोरिया और सिफिलिस, कुछ वायरल इन्फेक्शन आते हैं जैसे warts, H I V AIDS. Okay, H I V AIDS का फुल फॉर्म क्या होता है? Human immunodeficiency syndrome. Okay, is it possible to prevent the transmission of such diseases during sexual act? इस तरह की सेक्सुअली ट्रांसमिटेड बीमारियों को फैलने से रोकने के कुछ तरीके होते हैं जिनके बारे में हमें आज पढ़ना है। ओके, जैसे एक कवरिंग आती है जिसको बोलते हैं कॉन्डम। ओके, मेल्स वो कॉन्डम परसीव कर सकते हैं, यानी वो कॉन्डम को यूज़ कर सकते हैं, और सेक्सुअल एक्ट के टाइम पे उस कॉन्डम का यूज़ करने से जो स्पर्म्स हैं वो मेल बॉडी से फीमेल बॉडी में नहीं जा पाते हैं। ओके, उससे क्या होता है कि फीमेल प्रेग्नेंट नहीं होगी। Okay, for the penis during sex helps to prevent transmission of many of these infection. एक तो ये होगा कि वो अगर आपको बच्चे नहीं चाहिए तो उसके लिए यूज़ कर सकते हैं, और दूसरा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेस को अवॉइड करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, the sexual act always has the potential to lead to pregnancy. जो सेक्सुअल एक्ट होता है हमेशा उसमें ये काबिलियत होती है कि वो फीमेल को, उससे फीमेल जो है वो प्रेग्नेंट हो सकती है। Pregnancy will make major demands on the body. अब फीमेल अगर प्रेग्नेंट हो जाती है तो बॉडी में बहुत सारी डिमांड्स आती हैं, जैसे जो बेबी पेट में है मदर के, उसको एम्ब्रियो को, उस एम्ब्रियो को ग्रोथ और नरिशमेंट के लिए प्रॉपर न्यूट्रिशन चाहिए होता है। ओके, प्रॉपर न्यूट्रिशन चाहिए होता है उसको बड़ा होने के लिए। ठीक है, pregnancy will make major demands on the body of and the mind of the woman. Pregnancy से बॉडी और माइंड की मेजर डिमांड होती ओके वुमेन की। अगर उसकी बॉडी और माइंड दोनों रेडी हैं तभी वुमेन को एक चाइल्ड के लिए सोचना चाहिए। Okay and if she is not ready for it her health will be adversely affected. अगर वो रेडी नहीं है तो उसकी हेल्थ में बहुत बेकार प्रभाव पड़ सकता है। Okay therefore many ways have been devised to avoid pregnancy. बहुत सारे ऐसे तरीके निकाले गए हैं जिससे प्रेगनेंसी को अवॉइड किया जा सके। Okay these contraceptive methods fall in a number of categories. ये जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हैं ये अलग अलग कैटेगरी में फॉल होते हैं। One category is the creation of a mechanical barrier so that sperm does not reaches the egg. पहली कैटेगरी है कॉन्ट्रासेप्शन की। कॉन्ट्रासेप्शन मतलब चाइल्ड बर्थ ना हो या चाइल्ड ना बने मदर के पेट में, उसको रोकने के लिए फीमेल जो गैमीट है उनको रोकना पड़ता है, जो सॉरी मेल गैमीट है उनको रोकना पड़ता है फीमेल गैमीट से मिक्स होने के लिए। ओके, तो इसके लिए पहला है मैकेनिकल बैरियर। मैकेनिकल बैरियर में कॉन्डम वगैरह आ जाता है। Okay, condoms on the penis और similar coverings worn on the vagina can serve for this purpose. Another category of contraceptive acts by changing the hormonal balance of the body. दूसरी कैटेगरी जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स की है वो हार्मोनल बैलेंस को डिस्टर्ब करके हम वो कैटेगरी अचीव कर सकते हैं। उसमें क्या होता है, कुछ मेडिसिन्स होती हैं जिससे फीमेल का हार्मोनल बैलेंस गड़बड़ हो जाता है और वो चाइल्ड बर्थ के लिए जो भी उसको चाइल्ड बर्थ अगर होनी थी तो वो चाइल्ड बर्थ नहीं होगी फिर। Okay, another category of contraceptive acts by changing the hormonal balance of the body so that eggs are not released and fertilization cannot occur. These drugs commonly need to be taken orally as pills. कुछ ऐसी दवाइयाँ आती हैं पिल्स के फॉर्म में जिनको फीमेल्स अगर कंसीव करें या फीमेल्स अगर लें तो उनके हार्मोनल बैलेंस डिस्टर्ब होने के कारण उनकी बॉडी चाइल्ड बर्थ के लिए चाइल्ड बर्थ नहीं कर पाती या बच्चे को कंसीव नहीं कर पाती। Okay, Another category of contraceptive acts by changing the hormonal balance of the body so that eggs are not fertilized, released and fertilization does not occur. तो एक और तरीका होता है वही पिल्स के थ्रू जिसमें एग्स ही रिलीज़ नहीं होते हैं, फीमेल की बॉडी से एग रिलीज़ नहीं होगा तो स्पर्म आके वहाँ पर रहेगा ज़रूर, लेकिन वो फर्टिलाइज नहीं कर पाएगा एग को, क्योंकि एग वहाँ पर मौजूद ही नहीं होगा। Okay, These drugs commonly need to be taken orally as pills. In drugs को ओरली पिल्स की तरह लिया जा सकता है। However since they change hormonal balances, ये ड्रग्स हार्मोनल बैलेंस को चेंज करते हैं, इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। Other contraceptive devices such as loop और the copper T are placed in the uterus to prevent pregnancy. कुछ डिवाइसेस होते हैं जैसे लूप और कॉपर टी, इनका यूज़ किया जा सकता है प्रेगनेंसी को रोकने के लिए। Okay, other contraceptive devices such as loop और the copper T are placed in the uterus to prevent pregnancy. कुछ ऐसे कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस होती हैं जैसे जिनका नाम होता है लूप या फिर कॉपर टी, वो फीमेल बॉडी के यूट्रस में लगा दी जाती हैं जिससे वो फीमेल जो होती हैं वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती हैं। Again they can cause side effects due to irritation of the uterus. In copper T वगैरह से कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं क्योंकि यूट्रस वगैरह में इरिटेशन होता है। If the vas deferens in the male is blocked, अगर मेल्स में जो वास डिफरेंस होती है वो ब्लॉक कर दी जाए, sperm transfer will be prevented. जो स्पर्म ट्रांसफ़र होता है वो प्रिवेंट कर लिया जाएगा, रोक लिया जाएगा। Okay, if the fallopian tube in the female is blocked, अगर फीमेल्स में फेलोपियन ट्यूब को ब्लॉक कर दिया जाए, the egg will not be able to reach the uterus. जो एग है वो यूट्रस तक नहीं पहुंच पाएगा। ठीक है, in both cases fertilization will not take place. दोनों केसेस में फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। Okay, surgical methods can be used to create such blocks. कुछ सर्जिकल मेथड्स इस तरह के ब्लॉक्स को क्रिएट कर सकते हैं। While surgical methods are safe in a long run, surgical methods safe होते हैं लंबे समय के लिए इस्तेमाल के लिए। Okay, surgery itself can cause infections and other problems if not performed properly. Surgery से भी कई इन्फेक्शंस और दूसरे प्रॉब्लम होते हैं, अगर सर्जरी अच्छी सही तरीके से ना की जाए तो बहुत सारे इन्फेक्शन वगैरह हो सकते हैं। ठीक है, these may be misused by the people who do not want a particular child. ये जो सर्जरी है ये मिसयूज़ की जा सकती है उन लोगों द्वारा जो किसी भी बच्चे को नहीं चाहते हैं। ओके, जो बच्चा पैदा करना नहीं चाहते हैं। Okay, as happens in a illegal sex selective abortions. Sex selective abortion का मतलब होता है जैसे कोई गर्ल चाइल्ड अगर पता चल जाता है, वो लोग अल्ट्रासाउंड करके पता करवा लेते हैं कि फीमेल की बॉडी में गर्ल चाइल्ड है या बॉय चाइल्ड है। अगर गर्ल चाइल्ड होता है तो उस फीमेल फीटस को वो कुछ दवाइयों से और दूसरी चीज़ों से पेट में ही मरवा देते हैं। ओके, तो ये बहुत ही बेकार चीज़ होती है क्योंकि मेल हो या फीमेल, कोई भी चाइल्ड हो, सब इक्वली इम्पॉर्टेंट है। ओके, क्योंकि अगर सारी फीमेल चाइल्ड को मरवा दिया जाएगा तो खुद सोचिए जो सेक्स रेशियो है, सेक्स रेशियो का मतलब मेल और फीमेल का रेशियो जो है, एक गांव है वहाँ पर हज़ार मेल हैं लेकिन फीमेल चार पाँच सौ फीमेल हैं, क्योंकि वहाँ पर फीमेल्स को मार दिया जाता था। तो खुद सोचिए कैसे किसी मेल को शादी करने के लिए फीमेल मिल सकेगी। तो ये कई चीज़ें हैं जो गड़बड़ हो सकती हैं। और दूसरा, ये एथिकली और मॉरली भी गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। ओके, लड़कियाँ बहुत सारी चीज़ों में अपना नाम, देश का नाम रोशन करती हैं, अपने घर वालों का नाम रोशन करती हैं। ओके, तो हमें हमेशा गर्ल चाइल्ड की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। Okay, for a healthy society female male sex ratio must be maintain. एक हेल्दी सोसाइटी के लिए मेल और फीमेल का सेक्स रेशियो मेंटेन होना चाहिए। Okay, because of the reckless female feticide. Female feticide का मतलब होता है पेट में ही गर्ल चाइल्ड को मार देना। Okay, child sex ratio is declining at an alarming rate. Child का सेक्स रेशियो जो है वो डिक्लाइन हो रहा है अलार्मिंग रेट पर इन सब in some sections of our society. Although parental sex determination has been prohibited by law. जो पेरेंटल सेक्स डिटर्मिनेशन है वो सरकार के द्वारा प्रिवेंट कर दिया गया है। मतलब आप ये अगर कोई पेरेंट है वो सेक्स डिटर्मिनेशन करता है, यानी वो चेक करवाता है, तो वो इलीगल है। पहली बात तो कोई चेक नहीं करेगा, और ऊपर से अगर किसी ने चेक कर दिया तो उसके अगेंस्ट अगर कंप्लेंट हो गई तो कार्रवाई हो सकती है। We have noted earlier that reproduction is the process by which organisms increase their population. हमने पहले ये पढ़ा है कि रिप्रोडक्शन ऐसा प्रोसेस है जिससे ऑर्गेनिजम्स अपनी पॉपुलेशन को इंक्रीज करते हैं। The rates of birth and death in a given population will determine its size. कितने लोग मरे, कितने लोग पैदा हुए, इस चीज़ से ये पता चलता है कि पॉपुलेशन क्या है। ओके, पॉपुलेशन का साइज़ क्या है। अगर ज़्यादा लोग पैदा होंगे, कम लोग मरेंगे तो पॉपुलेशन बढ़ेगी, और अगर ज़्यादा मरेंगे कम पैदा होंगे तो पॉपुलेशन कम होती जाएगी। Okay, this is because an expanding population makes it harder to improve everybody's standard of living. अगर किसी भी जगह की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो वहाँ का जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होगा, रहन सहन का तरीका होगा, जो स्टैंडर्ड होगा रहने का लोगों का, ओके, वो स्टैंडर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। ओके, बहुत कम अमीर होंगे, मिडिल क्लास थोड़े ज़्यादा होंगे और गरीब बहुत ज़्यादा होंगे। ओके, तो पॉपुलेशन ज़्यादा होने के बहुत सारे डिसएडवांटेज होते हैं। जैसे इंडिया में ना प्रॉपर अपॉर्चुनिटी मिलती है जॉब्स की, ओके, और किसी भी तरह की प्रॉपर हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ नहीं मिलती हैं, नेचुरल रिसोर्सेज की कमी होने लगती है, तो बहुत सारी ओवर पॉपुलेशन के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं।
If inequality in society is the main reason for poor standards of living for many people, जो इनइक्वालिटी है, असमानता, उससे वो मेन रीज़न है पुअर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का। The size of the population is relatively unimportant. जो साइज़ होता है पॉपुलेशन का वो अनइम्पॉर्टेंट होता है, लेकिन इनइक्वालिटी बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है, असमानता। कोई बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, बहुत ज़्यादा है, बट सभी के सभी अमीर हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा होगा। पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, अमीर बहुत कम है, गरीब बहुत ज़्यादा है, तो ये जो इनइक्वालिटी आ जाती वो गड़बड़ हो जाती। Okay, if we look around us, what can we identify as most important reasons for poor living standard? अगर हम अपने आसपास देखें तो पुअर लिविंग स्टैंडर्ड होने के मेन रीज़न क्या-क्या हो सकते हैं, आप खुद सोचिएगा और डिस्कस करिएगा इस बारे में। ओके, सो स्टूडेंट्स, ये चैप्टर आपका ख़त्म हो चुका है। जो भी डाउट्स हों किसी भी पैराग्राफ, किसी भी लाइन, किसी भी वर्ड में, आप मेरे से पूछ सकते हैं। That's all for now, thank you so much.